Hello guys, welcome to Techky Yasser YouTube channel. And guys finally Amazon पे यहाँ पर Diwali Sale जो है स्टार्ट हो चुका है। जो फाइनल Diwali Sale रहता है ना वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। एंड सारी स्मार्टफोन डील्स, बैंक ऑफर, सारी चीजें यहाँ पर रिवील्ड हो चुकी है। एंड आज की इस वीडियो में यहाँ पर मैं आपको पचास प्लस स्मार्टफोन डील्स बताने वाला हूँ। उसमें से कौन सी बेस्ट स्मार्टफोन डील है आपको ग्रैब कर लेना चाहिए, कौन सी डील से आपको बच के रहना चाहिए, वेस्ट ऑफ मनी है, सारी चीजों के बारे में बताने वाला हूँ बिल्कुल दिल से, ऑनेस्टी के साथ में। तो कर देना वीडियो को लाइक, वीडियो का लाइक का टारगेट रखते हम तीन हजार लाइक्स का। I hope क्या पर आप कर दोगे। सो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको बता दूं गाइस, ये Amazon पे जो दिवाली का Sale है ना ये लास्ट है। अब इसके बाद में आपको कोई भी Sale देखने को नहीं मिलेगा। अब सीधा न्यू ईयर या क्रिसमस या आपको नवंबर दिसंबर के आसपास जो है छोटे मोटे Sale देखने को मिलेंगे। Diwali Sale का आप जो वेट कर रहे थे ना वो यही Sale आपको देखने को मिल रहा है। नाम की अगर हम बात करें तो ग्रेट इंडियन फेस्टिवल Sale ही नाम है, लेकिन फाइनल डे Sale यहाँ पर आप इसे कह सकते हो। एंड Sale डेट की अगर हम बात करें तो ये आपका छब्बीस ऑफ अक्टूबर ऑलरेडी यहाँ पर रात में बारह बजे से स्टार्ट हो चुका है। एंड सेकंड ऑफ नवंबर, दो नवंबर, मतलब आठ दिन का यहाँ पर ओवरऑल यहाँ पर ये Sale रहने वाला है। तो अगर आपको शॉपिंग करना है, इससे बेस्ट ऑफर आपको इससे बाद में देखने को नहीं मिलेगा, तो ये लास्ट चांस आप लोग के लिए यहाँ पर है। साथ ही में बैंक ऑफर की अगर हम बात करें तो बैंक ऑफर यहाँ पर ध्यान से सुनना, I C I C I bank as well as Kotak Kotak bank के credit card as well as debit card पे जो है आपको टेन परसेंट का इंस्टेंट डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। क्रेडिट कार्ड की अगर हम बात करें तो मैक्स डिस्काउंट जो आपको बारह सौ पचास रुपए का देखने को मिलेगा, जबकि डेबिट कार्ड या बोल सकते हो ए टी एम कार्ड है उस पर मैक्स डिस्काउंट जो है आपको हजार रुपए का यहाँ पर देखने को मिलेगा। एक और एक ऑफर है, अगर आप फ्लैगशिप स्मार्टफोन मतलब तीस हजार रुपए के ऊपर का स्मार्टफोन अगर आप परचेज करते हो एंड आई सी आई सी आई बैंक का क्रेडिट कार्ड अगर आप इस्तेमाल करते हो तो पंद्रह सौ रुपए का आपको एडिशनल डिस्काउंट देखने को मिलेगा। तो अगर आप क्रेडिट कार्ड से कोई तीस हजार रुपए के ऊपर का स्मार्टफोन लेते हो आई सी आई सी आई बैंक के कार्ड से, तो आपको सत्ताईस सौ पचास रुपए का ओवरऑल डिस्काउंट देखने को मिलने वाला है। अब मैं लाइन से फिफ्टी प्लस स्मार्टफोन डील्स आपको बताऊंगा। एंड एक और एक चीज बता दूं, मैं स्पेक्स गिनाते नहीं बैठूंगा क्योंकि ऑलरेडी आपको भी पता है एंड टाइम वेस्ट होगा, बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। तो सीधा सीधा बोलूंगा भाई लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। सबसे पहले डील की अगर हम बात करें तो Xiaomi eleven Lite N E चौबीस हजार रुपए का आपको ऑफर वगैरह मिला के देखने को मिल रहा है। इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है, अनलेस अगर आपको बहुत slim and light weight smartphone चाहिए तब देखना, अदरवाइज चौबीस हजार रुपए में इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पर Samsung Galaxy M fifty two five G overall सारे ऑफर वगैरह मिला के आप बोल सकते हो कूपन का ऑफर एंड बैंक ऑफर वगैरह मिला के जो है आपको तेईस हजार सात सौ पचास रुपए में देखने को मिल रहा है। तो अगर आप Samsung के बहुत बड़े फैन हो एंड आपका बजट है तेईस से पच्चीस हजार रुपए के बीच का एंड आपको Samsung का ही फोन लेना है, this is the best option right now. One twenty hertz का AMOLED display, seven seventy eight G है, बड़ी बैटरी है, सारी चीजें अच्छी देखने को मिलती है एंड कैमरास वगैरह भी डिसेंट है। तो पच्चीस चौबीस पच्चीस हजार रुपए का बजट है, Samsung का फोन चाहिए तो आप इसकी तरफ देख सकते हो।
नेक्स्ट यहाँ पर I Q Z five या Z five भी आप कह सकते हो। ऐसे तो ये ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज का मिलता है, लेकिन दो हजार रुपए का आपको इंस्टेंट डिस्काउंट है। मतलब कोई भी बैंक के क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड, कोई भी बैंक से अगर आप पेमेंट करते हो दो हजार रुपए का डिस्काउंट मिल जाएगा एंड एक हजार रुपए का कूपन का ऑफ है। तो चौबीस हजार रुपए का स्मार्टफोन आपको इक्कीस हजार रुपए में देखने को मिल रहा है एंड इक्कीस हजार रुपए में ओवरऑल काफी तगड़ा स्मार्टफोन है। सेवन सेवेंटी एट जी का चिपसेट मिल जाता है, एज वेल एज डिस्प्ले अच्छा देखने को मिलता है, बैटरी लाइफ अच्छी है, फास्ट चार्जिंग अच्छी है, कैमराज वगैरह इंप्रेसिव है, L P D D R five वाला रैम देखने को मिलता है इक्कीस हजार रुपए की प्राइस पॉइंट पे। इंसेन डील है। सिर्फ एक चीज का ध्यान रखना, I P S display देखने को मिलता है। अगर आप बिना एमोलेड के रह सकते हो एंड एक आपको तगड़ा परफॉर्मेंस वाला स्मार्टफोन चाहिए एक डिसेंट इनफ कैमरे के साथ में, तो डेफिनेटली Z five कोई बुरी डील नहीं इक्कीस हजार रुपए में, वो भी एट वन ट्वेंटी एट वाला वेरिएंट मिल रहा है जो कि काफी बढ़िया है। डेफिनेटली देखना चाहते हो देख सकते हो। नेक्स्ट है Oppo A seventy four five G six twenty eight वाला वेरिएंट, साढ़े ऑफर वगैरह लगा के पंद्रह हजार रुपए बता रहे हैं, बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, स्किप कर दो। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो यहाँ पर है Redmi ten Prime, ऐसे तो ये आपको साढ़े बारह का मिलता है, ऑफर में बारह का है, फिर बैंक ऑफर लगाओगे एंड सारी चीजें लगाते हो तो दस हजार तीन सौ पचास यहाँ पर बता रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में दस हजार आठ सौ रुपए तक आपको ऑफ देखने को मिलेगा। देखना चाहते हो देख सकते हो। ओवरऑल अच्छा स्मार्टफोन है, बैलेंस स्मार्टफोन है, दस ग्यारह हजार रुपए की रेंज में। नेक्स्ट डील की अगर हम बात करें तो आती है Samsung की तरफ से Galaxy M thirty two four G. ऐसे तो ये पंद्रह हजार रुपए का लॉन्च हुआ था, लेकिन ऑफर में तेरह हजार रुपए का मिल रहा है। क्रेडिट कार्ड से अगर आप पेमेंट करते हो तो सिर्फ आपको ग्यारह हजार सात सौ पचास रुपए में देखने को मिलेगा। This is the best Samsung smartphone under twelve thousand rupees की रेंज में, क्योंकि नाइंटी हर्ट्ज का सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है, हीलियो जी एटी का चिपसेट है, छह हजार एम एच की बैटरी है, कैमरास वगैरह तगड़े देखने को मिलते हैं, जबरदस्त स्मार्टफोन है। बारह हजार रुपए के आसपास का बजट है, Samsung का फोन लेना है, this is the best option right now. Next यहाँ पर डील की बात करें तो Iphone 11 ऑफर वगैरह लगा के फोर्टी वन थाउजेंड रुपीज का देखने को मिल रहा है। देखना चाहते हो देख सकते हो। एप्पल में अगर आपको स्विच होना है चालीस हजार रुपए का टाइट बजट है, देख सकते हो। OnePlus Nord C E five G offer वगैरह लगा के आपको तेईस हजार रुपए का देखने को मिलेगा। इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है, ठीक ठाक सा स्मार्टफोन है। नेक्स्ट डील है यहाँ पर Redmi Note ten Pro पे अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। अट्ठारह हजार रुपए का आपको इसका सिक्स ट्वेंटी एट वाला वेरिएंट मिलता है, कूपन का आपको डिस्काउंट मिल रहा है, बैंक ऑफर का अलग से डिस्काउंट मिल रहा है एंड इफेक्टिवली ये स्मार्टफोन आप जो है पंद्रह हजार तीन सौ में या डायरेक्ट डायरेक्ट अगर आप देखोगे पंद्रह हजार आठ सौ रुपए तक के मिलेगा। ये प्राइस पॉइंट पे one of the best smartphone आप इसे कह सकते हो। वन ट्वेंटी हर्ट्ज का AMOLED display, seven thirty two G है, बड़ी बैटरी है, अमेजिंग कैमरा परफॉर्मेंस है, थर्टी थ्री what की फास्ट चार्जिंग है, डुअल स्टीरियो स्पीकर, जबरदस्त स्मार्टफोन है। तो पंद्रह से सोलह हजार रुपए का बजट है, एक तगड़ा ऑलराउंडर स्मार्टफोन परचेज करना है, this is the best option, definitely देख सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर Samsung Galaxy M twelve साढ़े नौ हजार रुपए में आपको ऑफर में मिल रहा है, बैंक ऑफर लगाओगे साढ़े आठ हजार रुपए तक के मिलेगा। तगड़ा स्मार्टफोन है, साढ़े आठ हजार रुपए की रेंज में अच्छा खासा बजट फोन है, देखना चाहते हो देख सकते हो। नेक्स्ट डील की अगर हम बात करें तो Redmi Note ten S, जी हाँ, ऐसे ही पंद्रह हजार रुपए का सिक्स सिक्सटी फोर वाला वेरिएंट देखने को मिलता है। ऑफर में आपको यहाँ पर चौदह हजार रुपए का मिल रहा है, बैंक ऑफर लगाओगे बारह हजार सात सौ पचास रुपए में देखने को मिलेगा।
One of the best smartphone है बारह से तेरह हजार रुपए की रेंज में। यहाँ पर भी सुपर एमोलेड डिस्प्ले है, अच्छी तगड़ी परफॉर्मेंस मिल जाएगी, डुअल स्टीरियो स्पीकर का सपोर्ट है, बड़ी बैटरी है। तो बारह से तेरह हजार रुपए का बजट है, एमोलेड फोन चाहिए कॉम्पैक्ट फॉर्म फैक्टर के साथ में, हाईली रिकमेंडेड है। OnePlus Nord two five G thirty thousand rupees का है एंड सारी चीजें लगाओगे ऑफर वगैरह, इतना कुछ खास डिस्काउंट नहीं मिल रहा है, सिर्फ बैंक ऑफर लगाओगे। देखना चाहते हो देख सकते हो, एक अच्छा ऑलराउंडर स्मार्टफोन है। नेक्स्ट है Samsung Galaxy M thirty two five G सत्रह हजार रुपए का है, ऑफर वगैरह के साथ में पंद्रह सात सौ पचास में मिलेगा। हाईली रिकमेंडेड नहीं है, इनफैक्ट बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है। इससे बेटर आपका जो है फोर जी वेरिएंट आपको देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट यहाँ पर OnePlus nine Pro five G sixty one thousand rupees का आपको ऑफर में देखने को मिल रहा है। सारे ऑफर वगैरह लगाओगे fifty six fifty seven thousand rupees के आसपास मिलेगा। इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है यार, मतलब ये फिफ्टी इतना ज्यादा पैसा ट्रिपल एट के लिए देना मेरे हिसाब से नहीं है। एंड हीटिंग इश्यूज भी स्मार्टफोन पे आपको देखने को मिलते हैं, तो मैं बोलूंगा स्किप कर दो। नेक्स्ट यहाँ पर Redmi nine A सात हजार रुपए का देखने को मिल रहा है, बैंक ऑफर लगाओगे छह हजार तीन सौ रुपए में मिलेगा। बजट बहुत ज्यादा टाइट है, साढ़े छह हजार रुपए के आसपास का है, तब देख सकते हो। Redmi nine Active साढ़े आठ हजार रुपए में स्किप कर दो। I Q Z three अट्ठारह हजार रुपए का बैंक ऑफर वगैरह लगा के कूपन वगैरह का आपको ये साढ़े पंद्रह का मिलेगा। तो मैं बोलूंगा I Q Z three इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है, इससे बेटर जो आप Redmi Note ten Pro वाले को देख सकते हो। सिर्फ हाँ इसमें फाइव जी नहीं मिलता है, वैसे भी इसमें भी फाइव जी बैंड कम है, तो Note ten Pro के साथ में जाओ, ये प्राइस पॉइंट पे Z three से बेटर है। नेक्स्ट यहाँ पर Redmi Note ten Lite पंद्रह हजार रुपए में स्किप कर दो। Samsung Galaxy S twenty F E five G, जी हाँ गाइस, ये आपको ऑफर में चालीस हजार रुपए का देखने को मिल रहा है। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया थर्टी थाउजेंड रुपीज के ऊपर का फोन लोगे तो पंद्रह सौ रुपए का ऑफ मिलेगा, बारह सौ पचास रुपए का भी आई सी आई सी आई बैंक के क्रेडिट कार्ड पे ऑफ मिलेगा। तो इफेक्टिवली स्मार्टफोन जो है thirty seven thousand two forty का आपको देखने को मिल जाएगा। एक best allrounder flagship killer smartphone चाहिए, Samsung की ब्रांड वैल्यू चाहिए, देख सकते हो। इसको एक्सपीरियंस करोगे तब इसकी वैल्यू आपको पता चलेगी, मैं इतना आपको कह सकता हूँ, हाईली रिकमेंडेड है। नेक्स्ट डील की अगर हम बात करें तो Samsung Galaxy M twenty one बारह हजार रुपए का आपको देखने को मिल रहा है, बैंक ऑफर लगाओगे दस हजार आठ सौ रुपए में मिलेगा। मैं बोलूंगा एम ट्वेंटी वन से बेटर आप बोल सकते हो क्या, जो आपको मैंने बताया था ना M thirty two four G जो है वो इससे फार बेटर डील है, एक हजार रुपए एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो एम ट्वेंटी वन को इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है, Exynos nine six one one गलती से भी मत लेना, उससे बेटर है क्या हीलियो जी एटी के साथ में रहो एंड हाई रिफ्रेश रेट वाला एमोलेड आपको वहां पर देखने को मिल रहा है। तो एम ट्वेंटी वन को स्किप करो, उससे बेटर है M thirty two four G आप देख सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर OnePlus nine R five G thirty seven thousand rupees का मिल रहा है, सारे ऑफर वगैरह लगाओगे पैंतीस हजार रुपए तक के मिलेगा, देखना चाहते हो देख सकते हो, तगड़ा स्मार्टफोन है वन प्लस की तरफ से। नेक्स्ट यहाँ पर Redmi nine साढ़े आठ हजार रुपए में skip. Redmi Note ten Pro Max, जी हाँ उन्नीस हजार रुपए का आपको देखने को मिल रहा है, बैंक ऑफर लगाओगे सत्रह हजार सात सौ पचास रुपए का मिल जाएगा। तो मैं बोलूंगा दो हजार बचा के आप जो regular Redmi Note ten Pro मिल रहा है, सिर्फ कैमरे का फर्क है, वहां पर सिक्सटी फोर मेगापिक्सल है, यहाँ पर हंड्रेड एट मेगापिक्सल का कैमरा है। अगर आपके कैमरा बहुत ज्यादा हाईएस्ट प्रायोरिटी लिस्ट में आता है तब देखना, अदरवाइज मैं बोलूंगा दो हजार बचा के पंद्रह हजार आठ सौ रुपए तक के जो है Note ten Pro की तरफ जाओ, इससे आप बोल सकते हो ज्यादा वैल्यू वो वहां पर आपको प्रोवाइड करा रहा है।
नेक्स्ट यहाँ पर Oppo A thirty one साढ़े ग्यारह हजार रुपए में स्किप। टेक्नो स्पार्क सेवेंटी साढ़े आठ हजार रुपए में ठीक ठाक है, देखना चाहते हो देख सकते हो। Samsung Note twenty forty five thousand rupees का बैंक ऑफर लगाओगे फोर्टी थ्री थाउजेंड रुपीज के आसपास देखने को मिलेगा। भाई एस पेन के बहुत बड़े शौकीन हो तब देखना, अदरवाइज आप बोल सकते हो एस ट्वेंटी एफ ई के साथ में आप जा सकते हो। नेक्स्ट है Samsung Galaxy S twenty one पचपन हजार रुपए में, इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है। ओप्पो ए सेवेंटी फोर जैसे कि मैंने बोला स्किप कर दो। iPhone ten R thirty three thousand rupees का है एंड बैंक ऑफर वगैरह लगाओगे अगर तीस हजार रुपए के आसपास मिल जाता है, देख सकते हो। आज की डेट में भी तगड़ा परफॉर्मेंस तगड़े कैमरे के साथ में यहां पर आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट है Realme Narzo fifty i साढ़े सात हजार रुपए का है and coupon and bank offer लगाओगे छह हजार तीन सौ रुपए तक के देखने को मिलेगा, देख सकते हो। बजट कैटेगरी में डिसेंट स्मार्टफोन है। नेक्स्ट है Narzo fifty A four one twenty eight वाले पे ऑफर है, ऐसे तो ये साढ़े बारह हजार रुपए का है, लेकिन अगर आप कूपन भी लगा देते हो बैंक ऑफर भी लगा देते हो तो इफेक्टिवली ये नौ हजार नौ सौ रुपए में मिलेगा, देख सकते हो। वन ट्वेंटी एट जीबी के साथ में नार्जो फिफ्टी ए जो है ओवरऑल एक अच्छा पैकेज यहां पर आपको देखने को मिलता है अंडर टेन थाउजेंड रुपीज की रेंज में। नेक्स्ट यहाँ पर Redmi nine Power साढ़े ग्यारह हजार रुपए का देखने को मिल रहा है, बैंक ऑफर वगैरह लगाओगे तो भी इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है, ये प्राइस पॉइंट पे इससे बेटर डील आपको देखने को मिलेगी और Flipkart पे भी आप बोल सकते हो इससे बेटर स्मार्टफोन आपको ये रेंज में देखने को मिलेंगे। तो नाइन पावर को अभी फिलहाल के लिए स्किप कर दो। Realme Narzo thirty four G, जी हाँ, ये आपको सारे ऑफर वगैरह लगाओगे क्रेडिट कार्ड के एंड कूपन वगैरह तो इफेक्टिवली ये स्मार्टफोन आपको दस हजार आठ सौ रुपए में मिलेगा। तगड़ा है भाई, गेमिंग वगैरह करना है, परफॉर्मेंस सेंट्रिक वाला डिवाइस चाहिए, दस से ग्यारह हजार रुपए का बजट है, one of the best option आप इसे कह सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पर Galaxy A zero three S साढ़े ग्यारह हजार रुपए में स्किप। टेक्नो स्पार्क सेवन साढ़े सात हजार रुपए में स्किप कर दो। नेक्स्ट यहाँ पर टेक्नो स्पार्क एट आठ हजार रुपए में ठीक ठाक है, देखना चाहते हो देख सकते हो। ओप्पो ए सिक्सटीन साढ़े बारह हजार रुपए में गलती से भी मत देखना, वो भी ऑफर के साथ में, हाँ मतलब बिल्कुल से आप बोल सकते हो बेकार स्मार्टफोन है। Tecno Spark Go twenty twenty one सात हजार रुपए में स्किप कर दो। टेक्नो पोवा टू ग्यारह हजार रुपए का बैंक ऑफर वगैरह लगाओगे तो मतलब दस ग्यारह के आसपास ही देखने को मिलेगा, तो ठीक ठाक है। मतलब अगर आपको बहुत बड़ी बैटरी चाहिए तब देखना, अदरवाइज मैं बोलूंगा इससे बेटर ओवरऑल ऑलराउंडर स्मार्टफोन आपको ग्यारह हजार रुपए में Sale में देखने को मिल जाएंगे। वीवो वाई ट्वेल्व जी बारह हजार रुपए में स्किप। रेडमी नाइन प्राइम साढ़े दस हजार रुपए में स्किप कर दो, इतना हाईली रिकमेंड अभी फिलहाल के लिए नहीं है। नेक्स्ट है Samsung Galaxy A twenty two साढ़े अट्ठारह हजार रुपए में स्किप, गलती से भी आपको ये फोन की तरफ नहीं देखना ये प्राइस पॉइंट पे। Samsung M thirty two four G मैंने आपको ऊपर ही बता दिया, देख सकते हो आप बोल सकते हो ग्यारह हजार सात सौ पचास रुपए में बहुत ही तगड़ा स्मार्टफोन है। Samsung ए ट्वेल्व तेरह हजार रुपए में skip. Mi ten i five G बाईस हजार रुपए में देखना भी मत, पुराना हो चुका है एंड 5G band भी एक दो देखने को मिलता है, I P S display वगैरह। अब इससे फार बेटर डिवाइस आपको मार्केट में अवेलेबल है। नेक्स्ट है Samsung Galaxy M fifty one बीस हजार रुपए में, भाई नहीं, अगर Samsung ऑफर में पंद्रह सोलह तक के लाता तब भी समझ में आता, बट अभी पुराना भी हो चुका है, बीस हजार रुपए में इतना ही रिकमेंडेड नहीं है। Redmi Note ten T five G पंद्रह हजार रुपए में skip. Vivo Y thirty three S अट्ठारह हजार रुपए में स्किप। Vivo Y twenty G चौदह हजार रुपए में skip. Vivo Y seventy three साढ़े उन्नीस हजार रुपए में skip. Oppo A fifty four चौदह हजार रुपए में skip. Vivo V twenty one E five G पच्चीस हजार रुपए में skip.
ओप्पो एफ नाइनटीन उन्नीस हजार रुपए में skip. Tecno Camon seventeen series चौदह हजार रुपए में, इतना हाईली रिकमेंडेड नहीं है, इससे फार बेटर है एक डेढ़ हजार रुपए बढ़ा के Redmi Note ten Pro ले लेना, बहुत तगड़ा डिवाइस है इसके कंपैरिजन में। Vivo Y twenty one साढ़े पंद्रह हजार रुपए में स्किप। Nokia G twenty साढ़े तेरह हजार रुपए में, देखना भी मत, Nokia भाई अलग ही दुनिया में पता नहीं क्या करके ये लोग कर रहे हैं। साथ ही में Vivo Y fifty three S साढ़े उन्नीस हजार रुपए में, ऑफर में क्यों लाए भाई, ये ऑफर पेज पे रहना भी नहीं चाहिए। तो गाइस ये फिफ्टी प्लस स्मार्टफोन डील्स थी जो कि आपका Amazon के दिवाली Sale में देखने को मिल रहा है। मैंने जो आपको रिकमेंड कर रहा हूँ डेफिनेटली ऑफर के साथ में लास्ट चांस है, परचेस करना चाहते हो कर सकते हो। और जो मैंने आपको स्किप करने को बोला हो, जिसको बोला भाई देखना भी मत, तो उसका आपको सही सीरियसली जो है देखने की भी जरूरत नहीं है। वैसे आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना गाइस आपको Amazon के Diwali Sale के ऑफर आपको कैसे लगे, क्या आपने ऑलरेडी जो है पहले ही परचेस कर लियो कोई स्मार्टफोन ऑफर में, या अब जाके आप जो एक्चुअल Diwali Sale में यहाँ पर परचेस करने वाले हो, कौन सा स्मार्टफोन के लिए आप वेट कर रहे थे, कौन सी डील का आप वेट कर रहे थे, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में। सो I hope कि हम सबको पसंद आई होगी एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगली किसी वीडियो में, जब तक के लिए thank you.